हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि अपराजिता का फूल बीज से किस तरह से आप अपने घर पे उगा पाओगे। दोस्तों, आज हम उगा कर दिखाऊँगी, आपका रिजल्ट के साथ मैं बताऊँगी कि आपको किस तरह से अपराजिता का प्लांट्स उगाना है और इस तरह से इससे अधिक फूल पाना है। क्योंकि जब हम अपने घरों पर प्लांट्स लगाते हैं तो हमारा प्लांट्स बहुत ही बढ़िया हो जाती है और उससे ग्रोथ भी बहुत ही बढ़िया करती है और अधिक मात्रा में फ्लावर दे पाती है। जैसे कि आप देख सकते हो कि हमारे पौधे में किस तरह से फ्लावरिंग आई हुई है, क्योंकि इस तरह से हम जब फ्लावर लगाते हैं दोस्तों और इस तरह से हम फ्लावर पाते हैं तो हमें बहुत ही गर्व होती है कि मैंने कुछ इस तरह से फ्लावरिंग लगाई हूँ और पौधे में मेरा फूल तैयार हो रही है। क्योंकि अगर हम इस तरह से फ्लावरिंग नहीं लगाएँगे तो हमारा प्लांट्स बिल्कुल भी फूल नहीं देगी। तो हम आपको बीज से उगाकर दिखाऊँगी आज कि देखिए बीज से किस तरह से प्लांट्स उगाया जाता है, कैसे उगाया जाता है। तो दोस्तों हम आपको बता रहे थे बीज से किस तरह से आप अपने घरों पर अपराजिता का प्लांट्स उगा सकते हो, क्योंकि ये हमारा देखिए सूखे हुए बीज हैं। इस बीज से आप ढेरों अपराजिता का प्लांट्स उगा सकते हो। जैसे कि मैंने आपको दिखाऊँगी कि किस तरह से उगाना है और कैसे लगाना है। दोस्तों इस बीज को हम लोग क्या करते हैं कि अलग-अलग हिस्सों पर अलग हिस्सों पर लगाते हैं और इस बीज से जैसे कि हमारे ये जो हमारे कागज़ पर देख रहे हो, पेपर पर देख रहे हो दोस्तों, यहाँ पर कम से कम हमारा सत्तर से अस्सी बीज है और इससे पूरी प्लांट्स आपको तैयार होगा। मैं आपको हंड्रेड परसेंट बताती हूँ कि इसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा और ये पौधे आपको पंद्रह से बीस दिन में एकदम अच्छे पौधे भले सुंदर तैयार मिलेगी, क्योंकि बरसात का मंथ है और इस मंथ में, अगस्त की मंथ में अगर आप अपराजिता का प्लांट्स बीज से तैयार करते हो तो इस बीज से तैयार कर कर आप दुर्गा पूजा के समय ढेरों फूल पाओगे। क्योंकि हम लोग पहले से भी कुछ पौधे रेडी कर कर रखती हूँ और कुछ कुछ इस तरह से हम लोग बीज से भी पौधे बाद में रेडी करती हूँ। ये अगस्त की मंथ चल रही है और इस मंथ में इस बीज से आप लगाएँ, क्योंकि मैंने एक गमले में इतनी सारी नहीं लगानी है, कम से कम आप आठ से दस बीज को लगा सकती हो इस तरह से। तो आपको कैसा मिट्टी में लगाना होगा दोस्तों, यहाँ देखिए मैंने बहुत सारे प्लांट्स लगाती हूँ और इस प्लांट्स को लगाते लगाने के साथ साथ मैंने मिट्टी को भी देख रेख करती हूँ। लेकिन अभी क्या हुआ है कि इस तरह से हमारा प्लांट्स इसमें एक मर चुका है, तो इनके देखिए इस तरह से हमें जड़ को निकाल देना है, इस तरह से इनके जड़ को निकाल देना है ताकि ये दूसरे प्लांट्स को ये ख़राब ना कर सके। तो देखिए यहाँ पर इस जड़ को मैंने निकाल दी हूँ और यहाँ पर देखिए इनकी रेशाएँ बने हुए जड़ हैं जो आपको प्लांट्स बहुत ही अच्छे तरह से तैयार मिलेगी। चलिए तो हम आपको लगाकर बताती हूँ। सबसे पहले मिट्टी को आप गुड़ाई कर ले, क्योंकि कई दिनों से ये मिट्टी हमारी इसमें जमी हुई है और जब मिट्टी जमी हुई रहती है दोस्तों तो ये प्लांट्स बिल्कुल भी नहीं उग पाती है। दोस्तों, हम लोग बीज को क्या करते हैं अलग अलग हिस्सों में लगाते हैं, लेकिन हम आपको दिखाते हैं यहाँ पर कम से कम आठ से दस बीज लगाकर। इस तरह से बीज को आप ले लें, आठ से दस बीज ज़्यादा मैंने नहीं ली हूँ दोस्तों, और इस तरह से एक स्थान पर आप डाल दें। जैसे कि देखिए यहाँ पर मैंने डाल दिया है। अब आप इसको इस तरह से मिट्टी को हल्के हल्के दबाना नहीं है, सिर्फ इसको जैसे आप ओढ़ना ओढ़ते हो उसी तरह से मिट्टी को ओढ़ा देना है। उसके बाद हम आपको पंद्रह दिन के बाद मिलते हैं। तो दोस्तों आइए, अब हमारा पूरे पंद्रह से बीस दिन हो चुके हैं। अब हम आपको प्लांट्स का रिजल्ट दिखाती हूँ। इस रिजल्ट को देखकर आप हैरान हो जाओगे दोस्तों कि मैंने इस तरह से गमले में मिट्टी में लगाई थी, इससे मैंने दूसरी जड़ को निकाल फेंका था और उसी जगह पर मैंने अपराजिता का प्लांट्स लगाई हूँ। और इस प्लांट्स को आप देख सकते हो कि कितने स्वच्छ और सुंदर इनके आए हैं। ये सिर्फ पंद्रह से बीस दिन का रिजल्ट है और इस रिजल्ट को पाने के लिए मैंने एक जगह ही बीज लगाई थी दोस्तों। और ये रिजल्ट देखिए, मैंने आपको बताती हूँ कि कितने प्लांट्स इसमें तैयार हुए हैं। ये देखिए, मैंने आठ से दस लगाई थी, लेकिन यहाँ हमारा देखिए पांच प्लांट्स इसमें रेडी हुई है और पांच प्लांट्स मैंने दूसरे गमले में छोटे ट्रांसफ़र की थी। तो मैं आपको दिखाती हूँ और इससे आपको ढेरों फूल मिलेगी। तो सबसे पहले हम मिट्टी को गुड़ाई कर लेते हैं। गुड़ाई करने के साथ साथ उसके बाद क्या होता है दोस्तों कि जब हम इस मिट्टी को गुड़ाई कर लेते हैं, गुड़ाई करने से इनकी जड़ अच्छी तरह से आप देख पाओगे, क्योंकि इसको रिजल्ट भी मैं दिखाऊंगी, क्योंकि इस तरह से अगर रिजल्ट मैं नहीं दिखा पाऊँगी दोस्तों तो आपको मजाक लगेगा। अगर मजाक लगेगा तो आप प्लांट्स को बिल्कुल भी नहीं केयर करोगे। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर जो मिट्टी को गुड़ाई की है और ये हमारा प्लांट जो अति सुंदर है, इतना सुंदर है जो मैं आपको दिखा रही हूँ, जिसे उगाकर मैंने बताई हूँ दोस्तों। अब यहाँ पर क्या करना है आपको, इस बीज से उगाए हुए प्लांट्स को आपको देखिए, तो यहाँ पर मैंने बीज से तैयार कर कर आपको दिखाई हूँ और इसको मैं आपको जड़ भी धोकर दिखाती हूँ, क्योंकि इस तरह से हम प्लांट्स को लगाते हैं जो आप देख सकते हैं कि इनके जड़ काफ़ी दूर तक ये फैली हुई है। और इनकी जड़ देखिए कितने नज़दीक से मैंने जो लगाई थी दोस्तों, वो इनकी जड़ देखिए इस तरह से हमारा तैयार है। ऐसे कि देखिए यहाँ पर पानी में मैंने किस तरह से जड़ को धुल दे रही हूँ, क्योंकि इसमें भी हमारा देखिए कितना बेहतरीन तरीके से ये जड़ हमारा रेडी हुई है और इस जड़ को भी आप देख सकते हो, क्योंकि अपराजिता का प्लांट्स इस जड़ को आप देखकर समझ सकते हो कि ये प्लांट्स किस तरह से घने और बड़े रूप से हुए हैं और ये बीज से सिर्फ हमारा तैयार हुए हैं पौधे।
जो आप देख रहे हो दोस्तों, ये बीज से पौधे कितने बेहतरीन तरीके से, बेहतरीन तरीके से इनके जड़ देखिए कि आए हुए हैं। ये बिल्कुल इनके घने रूप से हैं। आपको मैंने रिजल्ट के साथ दिखाई हूँ इस तरह से। आप इसको अगर चाहोगे दोस्तों तो पांच हिस्सों में लगा सकते हो, लेकिन मैंने एक ही जगह पर लगाकर फिर से इसको लगाकर छोड़ देती हूँ, क्योंकि अगर हम नहीं लगाते हैं तो ये हमारा प्लांट्स मर जाएगी और ये फ्लावर बिल्कुल भी नहीं देगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने कुछ अच्छी दूर तक होल कर दी है और इस जड़ को मैंने यहाँ पर देखिए, इस जड़ को मैंने यहाँ पर डाल दिया है और डालने के बाद इसको हम यहाँ पर लगाऊंगी, क्योंकि इसके जड़ इस तरह से लगेगी और बहुत ही अच्छी तरह से जब ये बड़े होंगे, घने होंगे, तो ये फ्लावर बहुत ही अच्छे तरह से देना स्टार्ट कर देगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर इस तरह से फिर से इसको यहीं की यहीं मैंने लगा दी हूँ, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे गमले में फ्लावरिंग लगा हुआ है और यही पानी मैंने यहाँ पर डाल देती हूँ, क्योंकि हर पौधे लगाने के बाद तुरंत पानी डालना ज़रूरी होता है। अगर आप पानी नहीं डालोगे दोस्तों, वो पौधे सूखना स्टार्ट हो जाती है और लास्ट में वो मर जाती है। तो इसी तरह से आप अपने घर पर बीज से उगाएं अपराजिता का प्लांट और ढेरों फूल पाएँ। दोस्तों हमारा वीडियो अगर पसंद आए तो मेरी वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों बाय।